Welcome everyone. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है disaster and its type, means आपदा क्या होती है और ये कितने प्रकार की होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये आपका environmental education disaster management subject है, जो कि आपका अंतिम डिप्लोमा के अंतिम वर्ष का में एक सब्जेक्ट है, उसकी लास्ट यूनिट का एक पहला टॉपिक है disaster and type of disaster. इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि पहले डिस्कस करेंगे DISASTER के डेफिनेशंस, फिर इसके टाइप्स, कितने टाइप्स की DISASTER होती है। मतलब अगर हम DISASTER को डिफाइन करते हैं कि DISASTER क्या होती है, तो उसको बोलेंगे कि कोई भी ऐसी अप्रत्याशित घटना, अनवांटेड घटना, अकरेंस जो टूट-फूट, क्षति या पारिस्थितिकी तीतर भीतर जनजीवन का ह्रास या स्वास्थ्य बिगाड़ने के बड़े पैमाने का कारण बने, उसे आपदा कहते हैं। जिससे जनजीवन का लॉस ज़्यादा हो, बड़े पैमाने पर हेल्थ बिगड़े, स्वास्थ्य बिगड़े या बहुत ज़्यादा पैमाने पर टूट-फूट हो, तो उसको हम बोलते हैं कि ये जो घटना हो रही है ये एक आपदा है। आपदा की डेफिनेशंस है। मीन्स इसको अगर आप अपनी जो नॉर्मल लैंग्वेजेस में अगर आप बात करते हो तो उसको बोलते हैं कि एक तरह से खुदा का कहर, भगवान का प्रकोप, नेचुरल नेचर का, प्रकृति का प्रकोप। तो मीन्स इसको अगर हम बात करते हैं कि प्राकृतिक या फिर मानवजनित, ठीक है ना जी, जो वो किसी भी तरीके से जो चरम घटनाओं को जन्म देती हैं उसे हम आपदा बोलते हैं, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं कि कुछ विशेष आपदाएँ कि वो जो आपदा की श्रेणी में आती हैं वो क्या-क्या होती हैं, उनको हम एक बार देख लेते हैं। जैसे भूकंप का आना, चक्रवात का आना, फ्लड्स बाढ़ आना, समुद्री तूफान, लैंडस्लाइड्स, ज्वालामुखी, आंधी तूफान, ग्रामीण नगरीय वनस्पतिक आयुष बारूद भंडारण कारखानों में लगी आग, स्नोस्टॉर्म्स, सूखा पड़ जाना, महामारी आना और आणविक विस्फोट होना। ये कुछ घटनाएँ हैं जो आपदा की श्रेणी में आती हैं, जिनसे बड़े पैमाने पर जान मान की, जान माल की हानि होती है और जिनसे बड़े पैमाने पर ह्यूमन्स और जानवरों की हेल्थ बिगड़ती है, इनको हम आपदा बोलते हैं। अब हम देखते हैं आपदा कितने टाइप की होती है। आपदा बेसिकली दो टाइप की होती है। एक तो होती है आपकी नेचुरल आपदा, एक होती है नेचुरल मीन्स प्राकृतिक, जो नेचुरली अकरेंस होती हैं जिनका। एक होती है दूसरी मैन मेड, कि जो आदमियों के, जो इंसान अपने डेवलपमेंट के लिए कुछ विकास के लिए जो कार्य कर रहा है तो उसका जो साइड इफ़ेक्ट की वजह से जो आपदा होती है तो उसको बोलते हैं हम मैन मेड ठीक है? अब हम वन बाई वन डिस्कस करेंगे कि नेचुरल आपदा कौन सी होती हैं और क्या होती हैं और मैन मेड आपदा कौन सी होती हैं और क्या होती हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नेचुरल आपदा कौन सी होती हैं और क्या होती हैं। प्राकृतिक आपदा क्या होती है? पहले हम बात करते हैं प्राकृतिक आपदा की। तो प्राकृतिक आपदा वो कोई भी नेचुरल घटना, कोई भी ऐसी प्राकृतिक घटना जिससे मनुष्य के जीवन या सामग्री को हानि पहुँचे, प्राकृतिक आपदा कहते हैं। ठीक है ना? जिस कोई भी नेचुरल अकरेंस, कोई भी नेचुरल ऐसी घटना जिससे इंसान के जीवन पे और उसकी सामग्री पे या उसके धन माल पर कोई हानि पहुँचे बड़े पैमाने पर, उसको प्राकृतिक आपदा कहते हैं। सदियों से प्राकृतिक आपदा मनुष्य के अस्तित्व के लिए चुनौती रही है। ये एक बड़ा ही चुनौतीपूर्वक कार्य रहा है हमेशा इंसान, ह्यूमन बींग्स के लिए। जैसे कुछ एग्जांपल्स हम लेते हैं कि जैसे जंगल में आग लग जाना, बाढ़ आना, हिमस्खलन आना, भूस्खलन, भूकंप आना, ज्वालामुखी, सुनामी, तूफान, बादल फटना जैसी घटनाएँ जो कि बार बार मनुष्य के लिए चुनौती का चुनौती बनी रहती हैं, वो हम उससे उसमें चुनौती देती हैं, इनको हम प्राकृतिक आपदा कहते हैं। और वर्तमान में हम प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे प्रकृति का संतुलन बिगड़ जाता है और उसी की वजह से ही ये सब जंगल में आग लगना, बाढ़ आना, भूकंप आना, ज्वालामुखी, इसी वजह से सब ये घटनाएँ घटती हैं। मीन्स ये एक तरह से प्रकृति का अपना प्रतिशोध होता है, जिसको हम नेचुरल आपदा या नेचुरल DISASTER या प्राकृतिक आपदा कहते हैं। प्राकृतिक आपदाएँ कई प्रकार की होती हैं, जैसे जंगलों में आग, आंधी, बाढ़, बिजली गिरना, सूखा पड़ जाना, महामारी आ जाना, हिमस्खलन, भूस्खलन आना, भूकंप आना, ज्वालामुखी फट जाना, सुनामी आना, चक्रवाती तूफान, बादल फटना, ओलावृष्टि, हीट वेव। तो इस तरह के प्रकार ये समय समय पर आती रहती हैं, इस तरह की घटनाएँ, इस तरह की आपदाएँ, और जो कि इंसानों के मकान, परिसरों, शहरों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाती हैं। इनको हम वैसे तो इस चैप्टर में वन बाय एक एक दो चार इसके बारे में पढ़ेंगे, हर एक नेचुरल आपदा के बारे में कि क्या ये आपदा होती है, कैसे अगर घटना घटित होती है और क्या इसका मैनेजमेंट है। लेकिन इस टॉपिक इसमें हम पढ़ेंगे अब नेक्स्ट टॉपिक है, हम नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट टाइप की जो आपदा होती है वो है मैन मेड, है ना, मीन्स मानव जनित आपदाएँ। अब वो देख लेते हैं मानव जनित आपदाएँ क्या होती हैं।
इंसान मनुष्य अपनी विकास के लिए जो प्राकृतिक रिसोर्सेज का प्रयोग करता है, उसकी वजह से जो एक तरह से जो आपदाएँ घटित होती हैं, उन्हें मानवजनित आपदाएँ कहते हैं। और मानवजनित आपदाएँ मानवजनित आपदाएँ, मानव निर्मित आपदाएँ, मैनमेड आपदाएँ वो आपदाएँ हैं जिनका कारण मानवीय गतिविधियाँ होती हैं। भारत में हुई सबसे बड़ी मानव वो मानव निर्मित आपदा सबसे बड़ी है भोपाल गैस ट्रेजिडी, ठीक है, एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्रकृति पर निर्भर रहता है और कुछ छोटे लाभ के कारण मानव पूरे समाज और उसके पर्यावरण को बहुत हानि पहुंचाता है। कुछ आपदाएँ तो मानव मतभेद के कारण ही होती हैं, जैसे आतंकवादी आतंकवादी हमला भी एक तरह से नेचुरल आपदा है जो बड़े पैमाने पर होती है, जैसे मुंबई का हमला आज भी याद रखते हैं। और जैसे आपका अमेरिका में जो अटैक हुआ था, टेररिस्ट अटैक, बहुत सारे टेररिस्ट अटैक हैं जो समय समय पर होते रहते हैं, तो वो भी इंसान के जो आपसी मतभेद हैं उनकी वजह से जो अकर होते हैं, घटित होते हैं, वो भी मानवजनित आपदाएँ होती हैं। देश में कुछ विचारधारा के लोग अन्य विचारधारा के लोगों की को भी हानि पहुंचाते हैं, जैसे कि हिंदुस्तान में धर्म धर्म के नाम पर ही लोग लड़ाई करते रहते हैं, तो ये भी और बड़े पैमाने पर मानव जाति का, मानव का, मनुष्यों का और उनके सामग्री का नुकसान हो जाता है। जैसे अभी रिसेंटली दिल्ली में जो घटित हुआ था, वो भी एक तरह से आपकी आपदा थी, <clears throat> मैन मेड आपदा थी। जिस हमले से जिन लोगों की जान चली गई और उन अपराध भी नहीं, इससे क्या होता है कि नुकसान बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर होता है और इस इन आपदाओं का, का शिकार वो लोग हो जाते हैं जो जो एक तरह से उनका कोई इसमें का वो रोल भी नहीं होता है, ठीक है। और जैसे कि कुछ अटैक्स, हम परमाणु हमला, रासायनिक आपदा, ये सब आपदाएँ आती हैं आपकी मैन मेड आपदाएँ में। सड़क दुर्घटना, कोल फायर, बिल्डिंग फायर, रासायनिक परमाणु हमला, आकाश में उड़ने वाली चीज़ों की वजह से जो होता है, घटित होती है आपदाएँ, इनको हम बोलते हैं मानव जनित आपदाएँ। तो इस टॉपिक में हमने, इस वीडियो में हमने डिस्कस किया आपदाएँ क्या होती हैं और कितने टाइप की होती हैं, और नेचुरल आपदा क्या होती हैं, कौन कौन सी होती हैं, और मैन मेड आपदाएँ कौन सी होती हैं और क्या क्या होती हैं। इसी के साथ हमारा टॉपिक ख़त्म होता है और हम नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे disaster मैनेजमेंट की। Okay, thank you.